हाय गाइस तो आज हम Navratri Special दही भल्ले बनाने वाले हैं। तो आप ये दही भल्ले व्रत के दिनों में बनाकर खा सकते हैं। तो ये दही भल्ले बहुत ही आसानी से हम घर पे ही बना सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं अपने दही भल्ले की recipe. Welcome to back my YouTube channel Vaishali Indians recipe में। तो अपने व्रत के दही भल्ले बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक कटोरी समा के चावल लिए हैं और एक चौथाई कटोरी साबुदाना लिया है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने एक पैन लिया है। इसमें हम एक कटोरी समा के चावल और एक चौथाई कटोरी साबुदाना ऐड करेंगे। इन दोनों को चलाते चलाते पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। तो ये देखिए हमने इसे भून लिया है, अब हम इसे निकाल लेंगे। तो इसे हम एक मिक्सी के जार में निकाल लेंगे और इसकी फाइन पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए हमने इसकी फाइन पाउडर बना ली है। तो यहाँ पे हमें ये बिल्कुल भी दरदरा नहीं चाहिए, इस तरह की बिल्कुल फाइन पाउडर बनानी है। तो यहाँ पे हमने एक पैन लिया है, इसमें हम दो चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें बारीक कट की हुई दो हरी मिर्च ऐड करेंगे और इस हरी मिर्च को एक मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें समा के चावल और साबूदाना की हमने जो पाउडर बना के रखी थी इसमें ऐड करेंगे और एक मिनट इसे अच्छे से चला लेंगे। तो एक मिनट हमने इसे भून लिया है। तो जिस कटोरी से हमने एक कटोरी समा के चावल लिए थे उसी कटोरी से हम दो कटोरी पानी इसमें ऐड करेंगे। तो इसे अच्छे से चला लेंगे। तो ये अच्छे से फूलने लगा है और पानी अपने आप ही कम होने लगा है। अब हम इसमें एक उबला हुआ आलू डालेंगे और इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। आलू डालने की वजह से ये थोड़ा थिक बनेगा। तो ये देखिए, इस तरह से मैचर से हम आलू को अच्छे से मैश करेंगे। तो यहाँ पे हमें आलू को इसमें अच्छे से मैश कर लेना है, आलू बिल्कुल भी दिखना नहीं चाहिए। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो ये दही भल्ले हम व्रत के लिए बना रहे हैं, इसलिए हम इसमें आधा चम्मच सेंधा नमक डालेंगे। तो इसी तरह से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसे पकने देंगे। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से फूल गया है और पक भी चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। तो इस तरह से हम इसके छोटे-छोटे भल्ले बना लेंगे, ना बहुत बड़े ना बहुत छोटे, इस तरह से बना लेंगे। यहाँ पे हमने सारे भल्ले बना लिए हैं। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे भल्ले कितने परफेक्ट बने हैं। तो यहाँ पे हमने एक पैन में पहले से ऑयल गरम करने के लिए रखा था। तो एक एक करके सारे दही भल्ले हम इस पैन में रख देंगे। तो ये हमारे दही भल्ले जो है वो बहुत ही soft है, इसलिए हम इन्हें डीप फ्राई नहीं करेंगे, सिर्फ शैलो फ्राई ही करेंगे। तो यहाँ पे हमने गैस की फ्लेम मीडियम ही रखी है।
तो ये हमारे दही भल्ले जो है बहुत ही soft है, इसलिए हमें इन्हें ज़्यादा हिलाना नहीं है। तो इस तरह से धीरे से अलट्टे पलटते इन्हें गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि मैं जब भी नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। तो इन्हें अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। अब हम इन्हें एक स्टैंडर में निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। तो यहाँ पे हमने एक बाउल में पानी लिया है, इसमें हम सारे दही भल्ले ऐड करेंगे। तो आप इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, एक खाकर देखिएगा, बहुत ही बढ़िया लगते हैं। अब हम इन दही भल्लों को पाँच मिनट के लिए ढककर रख देंगे। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं, अब हम इन्हें खोल कर देख लेते हैं। तो दही भल्ले बनाने के लिए पूरी तरह से रेडी है। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो हमने इन्हें सर्व करने के लिए एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसमें मीठा दही ऐड करेंगे, फास्ट वाली हरी चटनी ऐड करेंगे, फास्ट वाली मीठी चटनी ऐड करेंगे और थोड़ा सा सेंधा नमक ऊपर से छिड़केंगे, ऊपर से थोड़ी काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। तो रेडी है हमारे Navratri Special फास्ट वाले दही भल्ले। तो आप इन दही भल्लों को ज़रूर बना कर देखिए, ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video. Bye.